तो वेलकम ऑल, आप सबका स्वागत है आज के टॉपिक और आज के वीडियो में। और ये है वो सरप्राइज जिसके लिए मैं पिछले चार पाँच दिन से काफ़ी मेहनत कोशिश कर रहा था, क्योंकि लाइटिंग की सेटिंग नहीं हो पा रही थी और ये बोर्ड में लाया हुआ था, क्योंकि अब मैं चाहता हूँ कि जल्दी से जल्दी सिलेबस ख़त्म कर सकूँ और ये सारे काम हम कर सकें। तो ये बोर्ड और ये सेटअप किया है मैंने नया, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा और आप मेरे साथ रहेंगे। तो आज के टॉपिक और आज का वीडियो हमारा है चुनाव और प्रतिनिधित्व, ELECTION and representation. जो 11th के स्टूडेंट देख रहे हैं उनको मैं बता दूं, पहले ये चैप्टर थ्री था, लेकिन इस बार आपके साथ आपका नाम करा गया कि सिलेबस कम हुआ है। सिलेबस कम नहीं होगा। मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक सिद्धांत और मौलिक कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटीज, फंडामेंटल राइट्स और डायरेक्टिव प्रिंसिपल जो हमने चैप्टर वन कॉन्स्टिट्यूशन या संविधान में पढ़े, वो असल में चैप्टर टू था। तो दो को मिला के एक चैप्टर दिखा के आपको दिखा दिया कि कम हुआ है, और आप सोच रहे हो कि नहीं मैं धीरे चल रहा हूँ। नहीं, ऐसा नहीं है, वो दो चैप्टर को मिला के एक चैप्टर बनाया था। तो अब बेसिकली ये देखा जाए तो ये अब चैप्टर टू है आपका, लेकिन ये पहले चैप्टर थ्री था। तो इस बार के सिलेबस में से चैप्टर टू कर दिया गया है और चैप्टर टू के टॉपिक्स को चैप्टर वन में मिलाकर आपको दिखा दिया, जिसका मैं पूरा चैप्टर आपको पूरा करा चुका हूं। वो मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक सिद्धांत, मौलिक कर्तव्य और संविधान, दर्शन, प्रस्तावना सब करा चुका हूं। जो लोग नए आए हैं, अगर उन्होंने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाकर ज़रूर देख लीजिएगा, मेरे प्लेलिस्ट में सारी होगी, मैं चैप्टर वाइज डाल रहा हूं। तो आज का जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। चुनाव और प्रतिनिधित्व बहुत बहुत आसान कर दूंगा, वैसे बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर आप ये वीडियोस देखें बहुत आसान कर दूंगा आपके लिए, इतना कर दूंगा आसान कि आपको समझ में भी आ जाएगा, बहुत आसानी से सब कुछ कर पाएंगे। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। मैं हूं विक्रांत, आप देख रहे हैं political science 90 plus marks. तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं चुनाव से। चुनाव कितनी तरह के होते हैं, ELECTION, टाइप्स ऑफ ELECTION. चुनाव दो तरह से होता है जिनको आप समझ सकते हैं, प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट। अब इसको समझो क्या है, प्रत्यक्ष चुनाव क्या है और अप्रत्यक्ष चुनाव क्या है। प्रत्यक्ष क्या है, जब जनता, प्रत्यक्ष क्या है, जब जनता सीधे अपने प्रतिनिधि को चुनती है, जब जनता सीधे अपने प्रतिनिधि मतलब रिप्रेजेंटेटिव को चुनती है, इलेक्ट करती है, चुनाव करती है, तो उसे बोला जाता है प्रत्यक्ष या डायरेक्ट। ठीक है, अब इसका एग्जाम्पल या उदाहरण भी दे देता हूं। भारत में निगम पार्षद, जो आपके आसपास निगम पार्षद आपने काउंसलर देखे होंगे, 2022 में चुनाव आएगा, वरना वो भी देखना, या 17 में हुआ था। अभी विधानसभा के चुनाव हुए थे जिसमें दिल्ली सरकार बनी थी केजरीवाल जी की, वो आपने देखे थे। उससे पहले 2019 में लोकसभा के चुनाव हुए थे। ये सारे चुनाव डायरेक्ट या प्रत्यक्ष हुए थे जिसमें जनता ने वोट दी और अपना प्रतिनिधि चुन लिया, सीधे चुना, बीच में कोई नहीं था, सीधे जनता ने वोट डाली और प्रतिनिधि को चुन लिया, तो उसे बोला जाएगा डायरेक्ट या प्रत्यक्ष चुनाव। अब बात समझ में आ गई होगी, जिसमें जनता सीधे अपने प्रतिनिधि को चुनती, चुन रही है। अब प्रतिनिधि क्या है और क्यों है ये मैं बताऊंगा इसके बाद, लेकिन अभी आप समझ जाओ प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष। अब बढ़ते हैं अप्रत्यक्ष की तरफ। तो अब हम आते हैं अप्रत्यक्ष, इनडायरेक्ट ELECTION क्या होता है। ये बहुत इंटरेस्टिंग भी है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। जनता पहले, पब्लिक पहले एक निर्वाचक मंडल, इलेक्टोरल ग्रुप का चुनाव या इलेक्ट करती है, चुनती है, इलेक्ट करती है। जनता पहले एक निर्वाचक मंडल, एक इलेक्टोरल ग्रुप को चुन लेती है। जैसे कि आप ये मानो कि आपने, आपने अपनी क्लास में बैठे हो और आपकी क्लास में पांच मॉनिटर चुने जाने हैं। अब वो पांच मॉनिटर के लिए आपको ये बोलते हैं कि नहीं भाई सब हाथ उठाओ और जो जिसको वोट देना चाहता है एक दो तीन चार पांच दे दो, तो ये बोला जाएगा प्रत्यक्ष चुनाव, डायरेक्ट ELECTION। ऐसे ही अब आपकी क्लास में भले ही पांच मॉनिटर चुने जाने हैं, लेकिन आपसे कहे नहीं आप पांच को नहीं चुनेंगे, आप पहले बीस लोगों का एक ग्रुप, ट्वेंटी पीपल का एक ग्रुप का चुनाव या इलेक्ट करेंगे और ये बीस आप सबके नाम पर इन पांच मॉनिटर का चुनाव करेंगे, तो ये हो जाएगा इनडायरेक्ट चुनाव या अप्रत्यक्ष चुनाव ELECTION। अब इसको समझो, जनता पहले एक इलेक्टोरल ग्रुप, एक निर्वाचक मंडल का चुनाव करती है और वो इलेक्टोरल ग्रुप या निर्वाचक मंडल जनता के नाम पर, on the name of public, प्रतिनिधि या रिप्रेजेंटेटिव का चुनाव करता है, इलेक्ट करता है। अब आप कहोगे भाई ये कहां पर होता है, तो आपने अभी सुना होगा दिल्ली के राज्यसभा के चुनाव के लिए काफी वो था, दिल्ली के तीन, दिल्ली से तीन प्रतिनिधि चुनकर राज्यसभा जाते हैं। लेकिन आप कहोगे यार हमने तो कभी वोट ही नहीं दी, क्यों? या हमने किसी को वोट देते नहीं देखा। क्यों नहीं देखा? क्योंकि वो जनता डायरेक्ट नहीं चुनती। जनता पहले किसको चुनती है? दिल्ली के विधायकों को। जनता पहले पहले कौन चुने? दिल्ली के विधायक या विधानसभा के सदस्य, जो अभी हमारे 2020 में चुनाव हुए थे जिसमें आम आदमी पार्टी जीती थी। और वो जो 70 विधायक दिल्ली ने यहां से चुने, वो उन तीन राज्यसभा के सांसद या सदस्यों को चुनाव करेगी जो दिल्ली से प्रतिनिधि बनकर जाएंगे राज्यसभा में। तो ये क्या हो गया? इनडायरेक्ट, अप्रत्यक्ष। दिल्ली की जनता ने पहले विधानसभा या विधायकों को चुना, उन विधायकों ने दिल्ली के राज्यसभा के सदस्यों को चुना, तो इनडायरेक्ट। इसे बोला जाता है प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष। उम्मीद है बात, बात आपको समझ में आ गई होगी। अब मेन चीज आती है कि प्रतिनिधि की जरूरत क्यों पड़ती है। जनता सीधे ही कानून बना दे, जनता सीधे ही शासन चला ले। जब लोकतंत्र है और जनता का शासन है तो प्रतिनिधि की जरूरत क्यों पड़ती है, REPRESENTATION क्या है और ये क्यों जरूरत पड़ती है। अब हम चलते हैं उस तरफ। तो अब हम बात करते हैं प्रतिनिधित्व या REPRESENTATION की। ऐसा क्या है कि जनता को अपना प्रतिनिधि या पब्लिक को अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनना पड़ता है और खुद पब्लिक क्यों नहीं राज करती? संसद में सांसद जाते हैं चुनकर, हम खुद क्यों नहीं सारे खड़े हो जाते वहां जाकर? अब इसका एग्जाम्पल भी लो, कानून निर्माण, लॉ मेकिंग, जनता खुद करे, संसद ना हो, कुछ ना हो, विधायक विधानसभा कुछ ना हो। अब इसको यूं समझो, ऐसा था भी कभी प्राचीन यूनान में पहले कभी, जब जनसंख्या कम थी और अगर कोई कानून बनाना होता था तो क्या करते थे, वहाँ के जो नगर राज्य थे लोगों को इकट्ठा करते थे और पूछते थे भाई ये कानून बनाने वाले हैं, जो जो इसके पक्ष में हाथ खड़ा करो, जो जो विपक्ष में हाथ खड़ा करो, पता लग जाता था। लेकिन अब क्या वो पॉसिबल है? अब इसका सीधा सा एग्जाम्पल आप अपने से लो, आप 11th में हो या किसी भी इंस्टीट्यूट में जहां आप पढ़ रहे हो, मैं आपको बहुत सिंपल एग्जाम्पल से या उदाहरण से समझाता हूं। मानकर चले आप एक क्लास में पढ़ रहे हैं, वहां एक मॉनिटर को चुनना है, एक मॉनिटर को चुनना है, बहुत आसान है। पूरी क्लास को इकट्ठा किया, 50 बच्चे हैं, चलो मान के चलते हैं 50 है, ज्यादा भी होते कम। 50 बच्चों से पूछ लिया भाई कौन किसको चुनना चाहता है, 2-3 खड़े हो गए, दो तीन चुना, दो तीन में से किसी एक को हमने मॉनिटर बना दिया। बहुत आसान है। इसको थोड़ा बड़ा करता हूं अब। अब मान के चले स्कूल में एक हेड बॉय या एक हेड गर्ल को चुनना है। अब हमें एक हेड बॉय स्कूल का और एक हेड गर्ल को चुनना है, इलेक्ट करना है। तो आप क्या करोगे, पूरे स्कूल को इकट्ठा करोगे असेंबली ग्राउंड में, एक पूरे ग्राउंड में। और फिर भी अगर आपने हिम्मत करी तो हमने क्या करा, या तो सब क्लास टीचर खड़े हो गए आपके आए और आपके आगे गिन लिया और अपने गिन के दे दिया, सबने इकट्ठा किया, रिजल्ट आगे बढ़ा दिया। तो आप 4-5 में से किसी एक हेड बॉय और एक हेड गर्ल को ला सकते हो। लेकिन मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा करता हूँ। मान के चले आपके पूरे जिला, पूरे डिस्ट्रिक्ट में 100 स्कूल हैं और 100 स्कूलों के लिए एक डिस्ट्रिक्ट हेड बॉय या डिस्ट्रिक्ट हेड गर्ल, जिला हेड बॉय या जिला हेड गर्ल चुननी है, तो क्या इकट्ठा कर लोगे सबको? ऐसे ही अगर आप ये मानो कि भाई बहुत बड़े लेवल पे काम करना है, पूरी दिल्ली के लिए एक हेड बॉय या एक दिल्ली बॉय एक दिल्ली गर्ल चुनना है जो स्कूल का हो, तो आप क्या करोगे? पूरे सबको इकट्ठा करके चुनाव कराओगे? संभव ही नहीं है। डायरेक्ट चुनाव क्या तो हो ही नहीं सकता ना, सीधी बात तो है, हो ही नहीं सकता वो पर, तो ऐसे में क्योंकि सभी लोग कानून बनाना है और 130 करोड़ लोगों को कहां बिठाओगे संसद में?
तो मान के चले चल वोटर 18 साल से ऊपर वाला है सिर्फ उनको, तो भी 60 करोड़ लोग कहाँ बिठाओगे देश में? कोई जगह है ऐसे जहां इकट्ठा करके पूछ सको आप? बार बार कितनी बार इकट्ठा करोगे? संभव नहीं है। विशाल आबादी और विशाल क्षेत्रफल, बड़ी आबादी, बहुत बिग मास लेवल पे पॉपुलेशन और बिग एरिया में ये पॉसिबल नहीं हो पाता कि हर बार जनता या पब्लिक खुद इकट्ठे या गैदर होकर कानून लॉ मेकिंग करे, निर्माण करे और खुद ही सारे काम करे। ऐसे में शासन या रूल को चलाने के लिए हर बार जनता आगे नहीं आ सकती, क्योंकि बड़े पैमाने पर काम हो रहा है, बहुत बड़ी जनसंख्या हो चुकी है, बड़ा देश है, और जिनके छोटे देश भी हैं उनमें भी जनसंख्या करोड़ दो करोड़ को रोज इकट्ठे नहीं किया जा सकता। हमारी तो चलो 120 करोड़ है। इसलिए ये देखा गया कि सबसे बढ़िया, अगर आपको लोकतंत्र को सबसे बढ़िया ये देखा गया कि लोकतंत्र या डेमोक्रेसी को चलाना है तो जनता पब्लिक बार बार तो इकट्ठे नहीं हो सकती, बार बार कानून निर्माण के लिए इकट्ठा नहीं किया जा सकता, बड़े पैमाने पर यह काम नहीं हो सकता। तो जनता क्या चुनती है? अपना प्रतिनिधि या रिप्रेजेंटेटिव चुनती है। जनता पब्लिक अपना रिप्रेजेंटेटिव या प्रतिनिधि चुनती है, चुनाव करती है, इलेक्ट करती है, और ये प्रतिनिधि जनता के नाम पर शासन चलाते हैं, रूल को चलाते हैं। जो जिस क्षेत्र से चुना जाता है वो उस क्षेत्र की जनता का प्रतिनिधि बन जाता है या उनका प्रतिनिधित्व करता है। वो क्या करता है? उस क्षेत्र की जनता का प्रतिनिधित्व, उनका रिप्रेजेंट करता है, आगे जाकर दिखाता है भाई मैं इस क्षेत्र से आया हूं, इस क्षेत्र की जनता का प्रतिनिधि हूं और यहां का रिप्रेजेंटेटिव, यहां को रिप्रेजेंट कर रहा हूं। इसे बोला जाता है प्रतिनिधित्व या REPRESENTATION। जब जनता के नाम पर जनता जिसे चुनती है वो जनता के नाम पर शासन चलाता है, आगे जाकर रिप्रेजेंट करता है, और वो सारे अलग-अलग जगह से आकर इकट्ठे हो जाते हैं और वो सब मिलकर, क्योंकि उन्होंने जनता ने चुना है तो जनता के नाम पर शासन चलाते हैं। वे जनता के प्रतिनिधि हैं और वो जनता के नाम पर शासन चला दे, चलाते हैं। इसे बोला जाता है प्रतिनिधित्व या REPRESENTATION। इसकी जरूरत भी क्यों पड़ी ये भी बता दिया। जब जनता अपना प्रतिनिधि चुनती है और वो प्रतिनिधि जनता के नाम पर शासन चलाते हैं तो इसे बोला जाता है प्रतिनिधित्व या REPRESENTATION। और इस तरह के लोकतंत्र या डेमोक्रेसी की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि अब यह संभव नहीं है कि हर कानून निर्माण और हर छोटे से फैसले के लिए, हर बात के लिए सारी जनता को इकट्ठा करा जाए। तो लोकतंत्र में, डेमोक्रेसी में आजकल प्रेजेंट में सबसे ज्यादा यही चलन या यही ट्रेंड है कि जनता प्रतिनिधि को चुने, रिप्रेजेंटेटिव को, रिप्रेजेंटेटिव जनता के नाम पर रूल या शासन चलाए। लोकतंत्र में सबसे बढ़िया यही चलन में, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा मैक्सिमम यही चलन में, यही ट्रेंड में। अब तो इसीलिए हमें जरूरत पड़ती है प्रतिनिधित्व प्रजातंत्र की, डेमो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की। क्यों? क्योंकि अब संभव नहीं है। तो अब समझ में आ गई होगी प्रतिनिधित्व क्या होता है, प्रतिनिधि क्यों चुने जाते हैं और हमें इसकी जरूरत क्यों पड़ी डेमोक्रेसी में। जबकि जनता का ही शासन है तो डेमोक्रेसी में प्रतिनिधित्व प्रजातंत्र, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी क्यों चली, तो अब आपको समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं कौन-कौन से प्रतिनिधित्व प्रणालियां या रिप्रेजेंटेटिव सिस्टम्स हो आपके सामने हैं उनकी तरफ। तो अब हम आते हैं प्रतिनिधित्व प्रजातंत्र की प्रणालियों में पहली प्रणाली, पहले सिस्टम पर, क्षेत्रीय या भौगोलिक प्रतिनिधित्व, टेरिटोरियल और ज्योग्राफिकल REPRESENTATION या रिप्रेजेंटेटिव किसको कहते हैं। देखो इसमें क्या होता है, पूरे देश को या उस जगह को जहां चुनाव होना है, क्षेत्रों में, रीजन्स में, टेरिटोरी में बांट दिया जाता है। अब ये जो डिवाइडेशन है, डिवाइड कर दिया जाता है या बांटा जाता है, ये डिवाइडेशन जरूरी नहीं है कि जिला तहसील के हिसाब से हो, ये होता है चुनाव की, चुनाव ELECTION की फैसिलिटी, सुविधा के हिसाब से। ठीक है कि भैया किस हिसाब से उस टेरिटरी, उस क्षेत्र का निर्धारण करें। जरूरी नहीं है वो कोई जिला हो, कोई राज्य हो। मान के चले कि भैया अगर उत्तर प्रदेश में अब बिहार में चुनाव हो रहे तो बिहार का हर जिले में एक नहीं कर देंगे प्रतिनिधि, ऐसा नहीं। जिले का हिसाब अलग है, वो आबादी के हिसाब से। निर्वाचन अलग हिसाब से किया जाता है, प्रशासनिक सुविधा, एडमिनिस्ट्रेटिव फैसिलिटी के हिसाब से कि उस क्षेत्र के अंदर कितना लोगों या जनता को लिया जाए। और एक भौगोलिक क्षेत्र को चुनने, बनाने के बाद उसका जब फैसला हो जाए कि भाई इस टेरिटरी से जैसे इतना, चाहे ऐसे काटा, यूं बनाए, चाहे यूं बनाए, कैसे भी भौगोलिक क्षेत्र का निर्माण करे, गोल बनाए, काटे, कैसे भी करे, तो एक भौगोलिक क्षेत्र का निर्धारण एक बार फैसला डिसीजन होने के बाद उस क्षेत्र के अंदर आने वाले जितने भी वोटर या मतदाता हैं वो वहां से प्रतिनिधि का चुनाव या ELECTION, रिप्रेजेंटेटिव का ELECTION करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले उस पूरी भौगोलिक जगह को जहां ELECTION होना है, देश में होना है तो देश में, राज्य में होना है तो राज्य में, उसको क्षेत्रों में, टेरिटरी में बांटा जाता है। यह निर्धारण जिला तहसील के हिसाब से नहीं होता, चुनाव की सुविधा ELECTION फैसिलिटी के हिसाब से होता है। और एक बार जगह का, क्षेत्र का निर्धारण, फैसला डिसीजन होने के बाद उस क्षेत्र, उस भौगोलिक क्षेत्र, उस ज्योग्राफिकल पूरी टेरिटरी में आने वाले वोटर्स, मतदाता, उस क्षेत्र से, उस टेरिटरी रीजन से अपने रिप्रेजेंटेटिव या मतदाता का चुनाव करते हैं। ठीक है, तो ये बोला जाता है ज्योग्राफिकल या भौगोलिक प्रतिनिधित्व या ज्योग्राफिकल REPRESENTATION या टेरिटोरियल या क्षेत्रीय। अब ये कितनी तरह के होते हैं ये भी बता देता हूं। तो ज्योग्राफिकल या भौगोलिक प्रतिनिधित्व या REPRESENTATION में पहला आता है एक सदस्यीय सिंगल मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी, एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र। निर्वाचन क्षेत्र मतलब वो ELECTION का क्षेत्र या रीजन जिससे प्रतिनिधि चुना जाना है। तो सबसे पहला आता सिंगल मेंबर। पूरे प्रदेश को, यहां प्रदेश का मतलब यह है जहां चुनाव होना है वो प्रदेश देश भी हो सकता है, पूरे देश के लिए हो रहा है तो, राज्य भी हो सकता है, राज्य के लिए हो रहा है तो, और उस जिले की अगर पंचायतों के लिए हो रहा है तो वो जिला का प्रदेश भी बन सकता है। वो प्रदेश जिसके लिए चुनाव हो रहा है, उस प्रदेश को जिसको क्षेत्रों में बांटा गया है, वो क्षेत्र या वो प्रदेश जिसको क्षेत्रों में, रीजन्स में बांट दिया गया है। बांटने के बाद अब सबसे पहले आपने एक पूरा एरिया या एक बड़ा देश लिया, उसको आपने क्षेत्रों में, रीजन्स में डिवाइड कर दिया, और अब आपको एक क्षेत्र से एक ही प्रतिनिधि, एक ही रिप्रेजेंटेटिव को चुनना है, इलेक्ट करना है। तो इसको बोला जाएगा सिंगल मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी या एक सदस्य निर्वाचन क्षेत्र। ज्यादातर देशों में ये ज्यादा चलन यही रहता है कि पहले देश को क्षेत्रों में बांट दिया जाता है और क्षेत्र से एक सदस्य, एक मेंबर चुन लिया जाता है। वहां के क्षेत्र की जनता या मतदाता, वोटर्स, उस क्षेत्र से अपने प्रतिनिधि को चुनते हैं, लेकिन अपने क्षेत्र से एक ही प्रतिनिधि या रिप्रेजेंटेटिव को चुना जा सकता है। ज्यादातर देशों में यही प्रचलित है। भारत, ब्रिटेन, रूस, ये यूएसए है ना, ये अमेरिका है, याद रखना 11th में हो तो, क्योंकि पूरे 12th में ये यूएसए यूएसएसआर जाएगा बहुत, तो इसीलिए यूएसए याद रखना, अमेरिका, कनाडा, नेपाल आदि एक्स्ट्रा। ज्यादातर देशों में यही चलन है कि पूरे देश, पूरे प्रदेश को क्षेत्रों, रीजन्स में डिवाइड या बांटा जाता है और फिर उन क्षेत्रों से, उस प्रदेश के जितने भी क्षेत्र बनाए गए हैं उन क्षेत्रों से एक प्रतिनिधि चुना जाता है, सिंगल मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी। तो ये अब आपको समझ आ गया। ये ज़्यादा आसान इसलिए भी है क्योंकि ये भारत में है। अब हम चलते हैं बहुसदस्यीय, जो थोड़ा मुश्किल है उसको समझो। तो अब हम आते हैं बहुसदस्यीय मल्टी मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी, बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र या क्षेत्र। जब पूरे प्रदेश को या जहां चुनाव होना है क्षेत्रों में, रीजन्स में बांटने या डिवाइड करने के बाद एक क्षेत्र से, एक रीजन से कम से कम दो या उससे अधिक, एक तो हो ही चुका है, दो तो होने ही चाहिए, दो या उससे अधिक सदस्यों का चुनाव किया जाता है। एक क्षेत्र से दो या दो से अधिक, पहले पूरे प्रदेश को, देश को क्षेत्रों में बांटा और उन क्षेत्रों रीजन्स में से कम से कम एक क्षेत्र रीजन में से दो या दो से अधिक सदस्यों या मेंबर को चुना जाता है, इलेक्ट किया जाता है, तो उसको कहते हैं बहुसदस्यीय या मल्टी मेंबर निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी। अब सबसे बड़ी बात, ऐसा किस किस देश में है, और ये बहुत ध्यान से सुन, सुनना है आपको, क्योंकि ये देशों के नाम आ जाते हैं। तो डेनमार्क में है, स्वीडन में है, इटली में है, इन तीन देशों में है, और भी है, मेन मेन यही है, आदि कह दो, आदि कह लो या एक्स्ट्रा कह लो, तो ये तीन देश बता दिए। यहां बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र होते हैं, मल्टी मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है, इटली, डेनमार्क, स्वीडन। और यहाँ क्या होता है कि एक क्षेत्र से दो या दो से अधिक मेंबर चुने जाते हैं, तो ये काफ़ी वहाँ चलन में है। तो इस तरह से आपको एक क्लियर हो गया, एक सदस्य बहुसदस्यीय। अब हम जल्दी से देख लेते हैं और आपको ऐसी ट्रिक बता दूंगा कि आपको आसान हो जाएगा। एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र के गुण दोष और बहुसदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र के गुण दोष, और ऐसी ट्रिक बताऊंगा, एक बार आप देख लोगे तो आपको याद हो जाएगा, बहुत अच्छी ट्रिक है वो, तो जल्दी से उसको देख लेते हैं। तो अब हम देख लेते हैं एक सदस्यीय सिंगल मेंबरशिप या सिंगल मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी या निर्वाचन क्षेत्र के राजनीति पर अच्छे प्रभाव, या उसको बोल देते हैं राजनीति में क्या गुण है, गुड इन्फ्लुएंस और qualities of single member constituencies. यह पद्धति या मेथड बहुत सरल है, बहुत इजी है। इसे एक साधारण, एक सिंपल मतदाता या वोटर भी इजी से, सरलता से समझ सकता है, अंडरस्टैंडिंग कर सकता है। या आप जैसा एक वोटर भी समझ सकता है जो नया बनता है, सत्रह अठारह साल का है, जिसको ज़्यादा नॉलेज नहीं है। कोई भी वोटर जिसको ज़्यादा पॉलिटिक्स की नॉलेज नहीं है वो भी समझ सकता है। इसमें निर्वाचन क्षेत्र जो आपने देखा था ना कि इलेक्टोरल एरिया है जो बहुत बड़ा एक बन जाता है, क्योंकि ज़्यादा चुने जाएंगे तो बड़ा बनेगा, लेकिन एक ही चुना जाएगा तो निर्वाचन क्षेत्र जो ज्योग्राफिकल रीजन होगा वो छोटा होता है, स्मॉल होता है। इससे चुनाव का जो काम है, ELECTION का जो वर्क है, सरलता इजी से पूरा हो जाता है, आराम से इजी से वर्क फिनिश हो जाता है, खत्म हो जाता है। इसमें व्यय या यूं कह लो खर्चा, जिसे व्यय बोलते हैं, जिसे पैसा लगता है, कम लगता है, क्योंकि बहुत आसान है और बहुत सिंपली सरलता इजी से हो जाता है। इसमें प्रतिनिधि रिप्रेजेंटेटिव जो चुना जाएगा उसमें और मतदाता, मतदाता मतलब वोटर के बीच नियर बाय का संपर्क या यूं कह लो कनेक्शन या निकट का संपर्क रहता है। क्यों? क्योंकि एक क्षेत्र से एक चुना गया तो सब जानते हैं हमारा प्रतिनिधि ये है, छोटा क्षेत्र होता है, आसानी से जान पहचान हो जाती है। यह पद्धति मेथड दलों की संख्या सीमित करती है या यूं कह लो लिमिट बना देती है। क्यों? क्योंकि अगर ज़्यादा प्रतिनिधि रिप्रेजेंटेटिव एक क्षेत्र एक रीजन से चुने जाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा दल ELECTION चुनाव लड़ेंगे। तो ये क्या करती है, दलों की संख्या कम करने में अच्छी भूमिका रोल प्ले करती है, अदा करती है। द्विदलीय पद्धति जो होती है ना, दो दल, एक जीत जाए एक विपक्ष अपोजिट में आए, उसका विकास डेवलप करने में सहायक है। इससे जो सरकार बनती है वो स्ट्रेंथ वाली बनती है, सुदृढ़ और स्थिर, स्थिर मतलब स्टेबल सरकार बनती है। एक स्थिर और स्टेबल सरकार का निर्माण पॉसिबल संभव है।
इसमें अल्पसंख्यकों, माइनॉरिटी को भी प्रतिनिधित्व या REPRESENTATION मिल जाता है। अब आता है एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र के बुरे प्रभाव कह लो या दोष कह लो, ब्लेम और ये कहते हैं बैड इन्फ्लुएंस ऑन पॉलिटिक्स। इस पद्धति में जो उम्मीदवार विजयी होता है उसे कई बार डाले गए मतों मतलब वोट्स का पूर्ण बहुमत, फुल मेजोरिटी नहीं मिलती। यह पद्धति सिंपल भाषा में बोला जाए तो लोकतांत्रिक नहीं है या अलोकतांत्रिक है। अब आप कहोगे भाई ये कैसे? अब इसको यूं समझो, एक सदस्य चुना जाना है एक क्षेत्र से, तो इसको मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूं। देखो, मान के चलो एक क्षेत्र में चुनाव हो रहा है, वहां टोटल वोट है 100। अब ए को मिली 20, बी को मिली 20, सी को मिल गई 40 और डी को मिली 20। अब देखा जाए तो विजयी होगा सी। क्यों? सी को कितनी मिल गई है? 40 वोट, ठीक है। लेकिन कभी आपने ये सोचा कि इसके अपोजिट में कितनी पड़ गई? ए, बी और डी को मिला लें, हमारी वोट हो जाती है 60। तो 40 वोट वाला जीत गया और 60 वोट इसके अगेंस्ट में है। तो देखा जाए तो जीतने वाले को पूर्ण बहुमत, फुल मेजोरिटी नहीं मिली। इसी से वो अलोकतांत्रिक या गैर लोकतांत्रिक या लोकतांत्रिक नहीं है बोला जाता है। क्यों? क्योंकि देखा होगा आपने, होता क्या है कि वोटर ज़्यादा विपक्ष में है, लेकिन विपक्ष की वोटें क्या है, बट गई हैं, डिवाइड हो गई हैं, इस कारण ये जीत गया है। तो इसीलिए कई बार इसको अलोकतांत्रिक बोल देते हैं। नेक्स्ट आता है इस पद्धति या मेथड में निर्वाचन क्षेत्रों का समय समय पर परिसीमित, परिसीमित देखो निर्वाचन क्षेत्र जो होता है एक ज्योग्राफिकल रीजन को बार बार जो पार्टी जिसकी है, मान के चले आप जैसे एक क्लास में आपकी 4 लाइन होंगी, आप देखो 2.5 लाइन में तो एक का ज़्यादा होल्ड है या ज़्यादा पकड़ है और 1.5 में एक उम्मीदवार की है, और वो क्या करे सरकार देखे नहीं यहाँ हम हार सकते हैं तो अपने आधे वोटर दूसरे क्षेत्र में डाल दे, इसको बोला जाता है गैरीमेंडरिंग। इसकी शुरुआत अमेरिका में हुई थी, यूएसए। अमेरिका के एक गवर्नर ने इसकी शुरुआत की थी। उसने निर्वाचन क्षेत्र को अपने हिसाब से कि भैया जहां ज़्यादा होल्ड है, जहां ज़्यादा वोट है उसकी, वहां का क्षेत्र दूसरे क्षेत्र में मिला दिया जहां के क्षेत्र में उसकी पकड़ नहीं थी या उसकी वोटें नहीं थी। तो उससे क्या फ़ायदा हुआ उसको, उसकी वोटें वहां पहुंच गई जहां वो हारने वाला था और वो दोनों जगह से जीत गया। तो ऐसा सरकार करती है, कई बार ऐसा सरकार अब जानबूझ के करती है, अपने वोटर्स का क्षेत्र जानबूझ के बदल देती है, उस क्षेत्र में डाल देती है जहां वो हारने वाली हो, ताकि इसको परिसीमित करके, परिसीमन करके या क्षेत्र को या रीजन को, एरिया को दोबारा से बनाकर अपने आप को जिता सके। तो काफ़ी ज़्यादा, इससे ज़्यादा ये दूषित प्रथा ही मतलब पॉलिटिक ट्रेडिशन को जन्म देती है, इसका बोन होता है, ये काफ़ी ज़्यादा चलता है डेमोक्रेसी में।
इस पद्धति में राष्ट्रीय हित, नेशनल इंटरेस्ट की उपेक्षा होने की संभावना या कह लो पॉसिबिलिटी रहती है। क्यों? क्योंकि जिस स्थान या जिस रीजन क्षेत्र से लड़ रहा है वो वहीं के लिए इंटरेस्ट के ऊपर बढ़ावा देता है, जो भी उम्मीदवार प्रतिनिधि चुना जाता है। इसमें मतदाता या यूं कह लो वोटर की पसंद, पसंद मतलब उसकी जो विकल्प है, ऑप्शन है, उसकी सीमित होते हैं, कम होते हैं, क्योंकि एक क्षेत्र से एक रीजन से एक ही चुना जाना है, तो इसमें कम होते हैं। अब मैं आपको इसका आसान तरीका बताऊंगा याद करने का। एक बार बहुसदस्यीय को देख लो बस। बहुसदस्यीय के गुण या अच्छे प्रभाव, इसमें मतदाताओं के पास संसद में ठीक-ठीक प्रतिनिधित्व प्राप्त हो जाता है, क्योंकि मतदाता जो है उसके पास काफ़ी ऑप्शन विकल्प हो जाते हैं, वो एक क्षेत्र से काफ़ी प्रतिनिधि चुने जाएंगे, तो हर मतदाता के पास संसद में या पार्लियामेंट में ठीक-ठीक प्रतिनिधित्व या उसे REPRESENTATION मिल जाता है। कोई जिसको वो वोट देगा, एक नहीं तो कोई दूसरा जीत जाएगा। यह पद्धति लोकतांत्रिक है, क्यों? क्योंकि जीतेगा वही जिसे पूर्ण बहुमत मिला हो। जैसे उसमें था ना कि अगेंस्ट में ज़्यादा है, इसमें ऐसा नहीं हो सकता, जीतेगा वही जिसे पूर्ण बहुमत या फुल मेजोरिटी मिली हो। मतदाता के पास पसंद या विकल्प यूं कह लो ऑप्शन ज़्यादा होते हैं। क्यों? क्योंकि बहुत सारे प्रतिनिधि चुने जाने हैं तो इसमें विकल्प बढ़ जाते हैं। चुनावों की स्थानीय समस्याएं अधिक महत्वपूर्ण होने के कारण प्रतिनिधियों का दृष्टिकोण व्यापक विजन, व्यापक या ब्रॉड बन जाता है। क्यों बन जाता है? क्योंकि वहाँ की जो स्थानीय समस्याएं, जो लोकल प्रॉब्लम्स हैं, वो इतने इंपॉर्टेंट होते हैं और वो सब जानते हैं, क्योंकि वहाँ बहुत सारे प्रतिनिधि REPRESENTATION चुने जाने हैं, तो इतने ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव चुने जाने हैं तो उनका एक स्थानीय मुद्दों को महत्वपूर्ण बन जाता है। क्यों? क्योंकि फिर वो अगली बार नहीं लड़ पाएंगे, इसलिए वो अपने मुद्दों पर ज़्यादा ध्यान देते हैं और उनका जो दृष्टिकोण होता है बहुत व्यापक या ब्रॉड बन जाता है। अब ऐसे आता है इसके बुरे प्रभाव। इसमें बहुदलीय पद्धति के विकास की संभावना रहती है। बहुदलीय ज़्यादा से ज़्यादा दल, एक दल दो दल नहीं, दो दल से भी ज़्यादा दल। अब क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रतिनिधि चुने जाने हैं तो हर कोई अपना दल बनाकर एक भी प्रतिनिधि जिताने की सोचेगा और बहुत ज़्यादा दल बन जाएंगे और बहुत दल अपने प्रतिनिधि लेकर संसद में पहुंचेंगे, जिससे सरकार क्या बनेगी? अस्थिर, अनस्टेबल, अकुशल, इनएफिशिएंट। निर्वाचन क्षेत्र बड़ा हो जाता है, बहुत बड़ा होता है, क्योंकि ज़्यादा प्रतिनिधि चुने जाते हैं, इससे खर्चा भी अधिक हो जाता है और ये पद्धति खर्चीली मतलब ज़्यादा पैसा खर्च करवाती है। इसमें प्रतिनिधि और मतदाताओं में निकट का संपर्क नहीं रहता। निकट का कैसे रहेगा? जब निर्वाचन क्षेत्र ही बड़ा हो जाएगा, तो जब ELECTION का रीजन क्षेत्र ही बड़ा हो जाएगा तो संपर्क कैसे रहेगा? इतने इतने बड़े हो जाते हैं कि एक साइड से जो वोटर, एक तरफ का वोटर है वो अपने 500 किलोमीटर दूर के प्रतिनिधि को कैसे जानेगा? तो ये बड़ी दिक्कत आती है। यह पद्धति जटिल है, हार्ड है, ये आप जैसों को समझ में एकदम नहीं आएगी, भले ही आप POLITICAL SCIENCE को, इसको आप और आगे डीप में पढ़ोगे तब जाके समझोगे, लेकिन अगर आप POLITICAL SCIENCE को समझ रहे हो, एक नॉर्मल वोटर जो नॉर्मल साधारण वोटर मतदाता है उसे कैसे समझ में आएगी? तो बहुत हार्ड है, कठिन है, उनके समझ में नहीं आती।
अब मैं आपको बताता हूं इसको याद करने का बहुत आसान तरीका। देखो, जो एक सदस्यीय के गुण हैं वो बहुसदस्यीय के दोष बन जाते हैं, और जो एक सदस्यीय के दोष हैं वो बहुसदस्यीय के गुण बन जाते हैं। इसको याद करने का सबसे सिंपल तरीका है। एक सदस्य के गुण बहुसदस्यीय में दोषों में आ जाते हैं और एक सदस्य के दोष बहुसदस्यीय के गुण बन जाते हैं। इसको इसी तरीके से, इसी तरीका, इसी टेक्निक से याद रखोगे तो बहुत आसानी से चार चार याद रह जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। तो मैं हूं विक्रांत, आप देख रहे हैं political science 90 plus marks.